इस वीडियो के अंदर मैं आपको गोल्ड एक्सचेंज की प्रक्रिया के बारे में बताऊंगा अच्छे से समझने के लिए वीडियो को अंत्र तक जुरूर देखें सबसे पहले आप अपनी सभी जुएलरी का वेट कर लें जैसे की मैंने अपनी सभी जुएलरी का वेट यहां पर कर लिया है जिनका वेट आ रहा है 104.11 ग्रैम्स यह वेट मशीन अगर आप खरीदना चाहते हैं तो इसका पर्चेस लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है क्लिक करके आप चाहें तो खरीद सकते हैं अगर आपकी जुएलरी में कोई तस्वीर या कोई रतर जड़ा हुआ है जैसे कि आप देख सकते हैं म सबसे पहले आप जिस किसी शोरूम से अपने गोल्ड जुएलरी को एक्सचेंज करने जा रहे है हैं वहाँ पर आपकी गोल्ड जुएलरी को इस मशीन के द्वारा जाच किया जाएगा यह मशीन Fischer कमपनी की X-ray मشीन है X-rays के दोरा आपकी जोलरी में विबिन दात्वों के बारे में पता किया जाता है इसमें गोल्ड की परतिशत कितनी है, सिल्वर की परतिशत कितनी है तथा अन्य दात्वों की कितनी परतिशत है इसके बारे में पता किया जाता है इसमें यह एक software है जिसके माध्यम से आपकी जोल्री के कैरेट के बारे में पता किया जाता है गोल्ड की कैरेट की डिटेल जानकारी के लिए आप part 2 अवश्य देखें यहाँ पर उधारन के तोर पर एक गोल्ड जोल्री की जांच की गई है इसमें entry सबसे नीचे आ रही है इसमें AU यहनी की गोल्ड की परतिशत दी गई है जो की है 87.06 AG यहनी की silver की परतिशत जो की यहाँ पर दी गई है 5.029 CU यहनी की copper की परतिशत जो की दे रखी है यहाँ पर 7.898 Zinc की परतिशत यहाँ पर नहीं है Chemical formula इसका ZN है Nickel यहनी की Ni की परतिशत यहाँ पर कुछ नहीं है Cadmium की परतिशत यहाँ पर दे रखी है 0.303 MQ का मतलब मुझे पता नहीं X1 जो की carrot है Carrot software ने calculate करके बताया है 20.90 इस परकार से आपकी सभी जोलरी की इस मशीन द्वारा जाच की जाएगी और उनके carrot के बारे में बताया जाएगा आपको इसके बाद melting की प्रक्रिया शुरू होगी Melting की प्रक्रिया प्रारंब होने से पहले आपसे consent form fill up कराया जाएगा आपके signature भी लिये जाएगे आपकी pen card की details और उसकी एक copy भी आपसे ली जाएगी अब melting की प्रक्रिया शुरू की जारी है सबसे पहले container की जाँच कराई जाएगी कि ये खाली है उसके पश्चात अगर आपकी gold jewelry में कोई तस्वीर या कोई रत्म जैसे कि या मोती जड़ेवे हैं उनको निकाला जाएगा तो यहाँ पर gold smith आपके jewelry में से ये सब चीजे निकाल रहे हैं आपको दे देंगे यहाँ पर ये मोती को कट करके निकालेंगे अणिकी謝謝 क्या करों से आपके निकालगा वर किल्पाइब एक जड़ा काल Раз में भी ज्यार चाहिए इन्हें वेट करके दिखाएंगे यह वेट को नोट कर लेते हैं यहां टू पार्ट में मेल्टिंग की जा रही है केरेट की वजह से इन्होंने जो हाई केरेट के थे वो सेपरेट कर दिये जो कम केरेट के थे उनको सेपरेट कर दिया क्योंकि कम कैरेट में ये अलग से डिड़क्शन भी करते हैं जिस शोरूम में मैंने मैल्ट कराया वे 8% डिड़क्शन करेंगे अगर वो 18 कैरेट का है या फिर 22 कैरेट से कम है और 22 कैरेट का अगर है तो उसमें कोई डिड़क्शन नहीं करेंगे यह उनकी स्कीम चल रही थी यहां पर यह पहले पार्ट को मेल्ट करने जा रहे हैं यह मेल्टिंग की मशीन है इनकी आपकी एक एक करके जोलरीज मेल्टिंग कंटेनर में डालेंगे इसको कोठार मशीन भी कहा जाता है जब तक यह मेल्ट हो रहा है तक तक यह जोलरीज में से मौतियों को निकालेंगे पक गणिक की अज़ता है अच्छा बैसे नहीं किल पाई गाईगे जिए? यह जोलुआट पेदी ज़स्ता है आसानी से नहीं किलता है कर दो विजिद गलाब विजिद तो जब इसमें तो कट रहा है न फिर यह बच जाएगा बच तो गया फिक जो बचादो गया खिक बचा दो गया 440-550 अब तो पह्ता इसे तो कि एे जब एक इत का था पाल पैसे इसे सिंगल कि अश्रीजियो पर्ल खाले कि पर जखिए अधिरोडिक जाए इसकी रावन भूरे प्रोल कि वैसा नीगा है अच्छा पर्ल नहीं यह जुख और निजान अर्हारा ना कस लिदा जाए पिस आ श्रीजिय को आठते है कि अब दो कि अब दो सरा मोट इब अब दो अब एद को अब मैं यो अब तो पहता है इनो ने इसमें से मोटी निकाल दिये मोटी आप रख सकते हैं ज्यान से भीया दूसरे लोट का वेट कर रहे हैं तो इनका वेट आ रहा है 34.5655 25.59 600 शांपक्स 10 gram यहां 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 यहां पर यह मेल्ट हो चुका है 14.5 यहां पर यह कोड बार त्यार कर देंगे इसकी, यह साचे में डालेंगे इसको अप, यह उन्हें साचे में डाल दिया और इसमें यह आपको दिखाएंगे कि कुछ है नहीं, और कई बार आप इसमें देखें कुछ अवशेश रहाते हैं, जो अवशेश होते हैं वो मैल होता है, गंदगी होती है, आप अच्छे से बार और दुबारा देख सकते हैं किसमें कुछ रहा तो नहीं गया है, और किमारें को, ऩो और कि अे हैंग, ओंट वποι से बारीं कोंई उर्भाएंगे इसमें को एको उमे गदे हैं, हो उर्क्तonneग को से देखें दूसरे लोट को मेल्ट कर रहे है इनकी एक्सरे मशीन में चपजाज की गई थी तो कैरेट कम आ रहे थी इसलिए ये लोट दूसरा बनाया उनुने इसको थोड़ा गरम कर रहे है जो पैना लोट हमारा मेल्ट हो चुका है ताकि इसको डाइलूट कंसेंट्रेटिड सल्फरिक एसेड की हल्प से साफ कर सकें कर, जबग उनकी जाना करें करते हैं के इसमें तालेगे सेड़िया ठीट सेफिर्स वर्सेविकल का वर्स हथाजिया सल्फरिक ज्चाश्चफिर्स motionsu सब्सक्राइब निवाद करने के जाए अच्छ आपर की लियर के खीन हो जा है इस अब अच्राइब मेरे अच्छ के लिए गाऊधर टोरोगा है नायची न ही लाओ अच्राइब कर सुने का लेगा आब हाज बहुत तेजा ही तो टो टीक जाएब के लेखके लिए है कि इसको अच्छे से साफ कर देंगे पहुचके मैल्ट होने के बाद भी वेट करते हैं ये कुछ कार्बन जमावा था उसको हटाया नोने अब इसका वेट आ रहा है 65.64 अब देख सकते हैं वेट कम हो गया है पहले वेट इतना था और अब इतना हो गया है ये आपके सामने गोल्ड बार्द चोटी सी एक तयार हो गई है अब तक दूसरा लोड मेल्ट हो रहा है और पीचे से ये कुछ क्लिनिंग भी कर रहे हैं किसी ज्वैलरी की किछे एक क्लिनिंग मशीन स्टार्ट करती है नहीं जिससे काफी शोर हो गया है ये दूसरा लोड मेल्ट हो चुका है इसको भी ये साचे में डालेंगे ये इनोंने साचे में डाल दिया ये एक अलक से छोटी सी बूंद इसमें रह गई है ये देख सकते हैं देखना होगा कि ये गोल्ड है या कुछ और है तो इन चीजों का बहुत द्यान रखना होता है जब आप मेल्टिंग की प्रोसेस करवा रहे हैं इसको भी गरम कर रहे हैं इसको भी गरम कर रहे हैं सल्फरिक एसिड में इसको गरम किया था और साथ साथ गोल्ड बार को भी सल्फरिक एसिड में डाल्यूट सल्फरिक एसिड में धो लिया गया है अच्छे से साफ नहीं हुआ है इसलिए दुबारा गरम कर रहे हैं इसको यह और यह आपको अब दिखाने जा रहे हैं कि वह चोटी सी जो यह बूंद जैसा कुछ है मटर के दाने जितना यह क्या चीज है क्या यह कोल्ड है यह कुछ और है वो सिर्फ एक मैल था और कुछ नहीं इंप्योर्टी होते हैं कई पार गोल्ड में यह दूसरे गोल्ड बार को भी अब क्लिन करें जाएं करेंगे थोड़ा गराम कर रहे हैं अच्छे से कर outreach करेंगे जाएगा, इसको कपड़े से पहुच लेंगे, इस पर कुछ कार्बन रह गया है, वैसे, इसका भी आपको वेट करके दिखाएंगे, तो वेट आ रहा है, 34.22 ग्रैम्प्स, तो मुझा सेंडिंग कर रहे हैं, इस पर, ताकि एक्सरेइ मेशीन में जब जाच की जाए, तो कोई परिशानी ना हो, यहां पर आपकी गोल्ड बार की दोबारा जाच होईगी, बेल्ट करने के बाद, यह पूरा एक्यूपमेंट है इनका, जिसके द्वारा यह गोल्ड की केरेट को जाचते हैं, यह मशीन जैसे कि पहले भी बताई मैंने, फिशर कंपनी की एक्सरेइ मशीन हैं, यहां पर अब आपका नाम कर्स्टमर का नाम पीड किया जाएगा, और कोल्ड बार को, मैल्टेड कोल्ड बार को रखा जाएगा, फोकॉस बठाया जाएगा, मशीन को स्टार्ट किया जाएगा, 30 सेकंड का यह समय लेती है, रिडिंग सबसे नीचे आएगी जैसे कि प्रेले भी बताया था आपको, प्लीज बेट, यह सबसे नीचे रिडिंग आगई है, प्लीज बेट, यह सबसे नीचे रिडिंग आगई है, इसमें टोटल दो रिडिंग ले जाएंगी, और उन दोनों रिडिंग की एवरेज निकालके आपकी गोल्ड की केरेट को माना जाएगा, जरो प्लीज प्लावी, यहां पर 20.68 का रिडिंग में, वेरेट, यहां पर 20.68 के रिडिंग में, जरो जो बेट, इस बार 20.7 करट आया है अब ये दूसरी गोल्ड बार को चेक कर रहे हैं जिसकी करट कुछ कम थी 18.7 कर रहे है कि यह अलब करागा नहीं है तो इसका है इसका है इसका है इसका है इसका है इसका बोलते है निकलता है इसका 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 ह तो इन चीजों का भी आपको दियान रखना है, अगर आपको शक है कि ये रीडिंग सही नहीं आई है, तो आप कहकर दुबारा से रीडिंग करवा सकते हैं अपनी तसलिक के लिए, तो यहां पर यह जो सेकंड लॉट की जो गोल्ट वारेस की दुबारा जाँच कर रहे हैं, इसमें केरट कुछ कम है, देख सकते हैं कुछ बढ़कर आई है, अब अठारा हो गई है, कार्बन से बताए है, तो यह हो सकता है, शायद कार्बन के ओपर उने फोकस किया था, इसलिए ऐसी गरवड रेडिंग आई, ज़ी केसे करता हुआ है चक केसे करता है पोक को से नहीं इक्स्रे मशीन के देवा करते का अन्यक्सरे मजी आए अन्यक्सरा ज़ी आए ज़ी मेंचे यह रची ज़ी कोणा बोजी ते ज़ी से कुछ अब ये 18.43 हो गया बढ़ गया है 18.3 हा रहा इंफेक्ट तो इन चीजों का अपने दियान रखना है मेल्डिंग के बाद जब आप के जाँच कराएं टोटल ज्वेलरी का वेट 104.11 ग्राम था और इसमें लोट 1 का वेट जैसे कि आप देख पा रहे हैं 65.48 था दूसरे लोट का वेट 34.218 ग्राम था और इसमें पल्स का और एक तस्वीर का जो वेट है वो था 3.44 ग्राम तो अगर इसको हम सब्ट्रेक्ट करें औरिजिनल वेट से तो 0.804 ग्राम आ रहा है यानि कि मेल्टिंग के दुरान हमारा इतना वेट का लोस हुआ है पहले लोट में गोल्ड की परसंटेज है 86.26 और दूसरे लोट में गोल्ड की परसंटेज है 79.5 परसंट और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको गोल्ड एक्सचेंज की प्रोसेस के बारे में पूरा पताऊंगा तो पार्ट टू देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक्स वर वाचिंग इस वीडियो